नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका Rupal ki RASOI में। आज हमने आपके लिए तैयार करे हैं नट्स चॉकलेट कप। तो इसे बनाने के लिए चाहिए हमें एक कप भरकर कॉर्नफ्लेक्स और इसी के साथ लेंगे हम आधा कप बारीक कटी हुई बादाम को। तो इस रेसिपी से बच्चों का नट्स खाना बहुत ही इजी हो जाता है और एक हेल्दी रेसिपी हमारी तैयार हो जाती है। आधा कप लेंगे हम बारीक कटे हुए अखरोट को, तो उसे भी इसमें मिक्स कर लेते हैं। और एग्ज़ाम टाइम में आप बच्चों को ये रेसिपी बनाकर दे सकते हैं। अब हम इसे हाथों की सहायता से एक बार मिक्स कर लेंगे, जिससे हमारा जो फ्लेक्स है उसे हम थोड़ा सा हाथों से क्रश कर लेंगे और उसे हम रख देते हैं अब साइड में। ये देखिए, अब हमने ली है डार्क कंपाउंड चॉकलेट, जिसमें से आधी हम यूज़ करेंगे 200 ग्राम, और कुछ इस तरह से पीसेस में हमने इसे कट कर लिया है। अब हम इसे मेल्ट कर लेते हैं डबल बॉयलर की सहायता से। तो ये देखिए, हमने इसे मेल्ट कर लिया है और आधा चम्मच हम इसमें डालेंगे कोकोनट ऑयल। तो आप चाहें तो इसमें घी भी डाल सकते हैं, ऑप्शनल है पूरी तरह से। और इसमें मिक्स कर देते हैं अपने जितने भी नट्स है उसे। तो पहले हम आधे डालेंगे और बचे हुए जो है उसे भी हम मिक्स कर लेते हैं। और दोस्तों, अगर आप न्यू हैं मेरे चैनल पर तो आप मेरे चैनल को ज्वाइन ज़रूर कीजिएगा। सारे नट्स हमने मिक्स कर लिए हैं और अब हम इसे सिलिकॉन कप में सेट कर देंगे। आप चाहें तो इसे पेपर कप में भी सेट कर सकते हैं। तो ये देखिए, हमने कप अपने लिए हैं और उसमें हम चम्मच की सहायता से इसे सेट करेंगे। तो पहले हम सब में डाल देते हैं एक एक चम्मच, फिर हम इसे चम्मच की सहायता से प्रेस कर देंगे। और अगर आपको ये रेसिपी डिलीशियस लगती है तो आप कमेंट में ज़रूर लिखिएगा। तो हमने सबको अच्छे से फील करना है। और फिर हम इसे रख देंगे फ्रिज में सेट होने के लिए एक घंटे के लिए।
अब चम्मच की सहायता से हम इसे प्रेस कर देंगे। रख देते हैं सेट होने के लिए फ्रिज में और एक घंटे बाद लेकर आते हैं वापस आपके लिए। तो ये देखिए अच्छे से सेट हो चुकी है। अब हम इसे कर लेते हैं डीमोल्ड। तो बहुत ही डिलीशियस ही हमारी ये रेसिपी तैयार हुई है और आपको ये कैसी लगी आप मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। अब हम इसकी कर लेते हैं प्लेटिंग। तो हमने कुछ इस तरह से इसकी प्लेटिंग करी है। Thanks for watching.